अब हम साइं तेर्थ भूम में आए हैं यहां पर 5D मूवी देखने गौह में मिलती हैं 5D मूवी में हमें पूरे साइं की पिक्चर दिखाए जाती है वन एंड हाफ आज की तो यहां पर यहां साइं तेर्थ बहुत जाता है जाता है जाता है तो यहां साइं तीरत 5D मूवी यह पसारा 5D मूवी गारा है आप एक 5D मूवी होगी पूरी ऊपर देखो यह ट्रेन है यह ट्रेन में बैटें हुए यह ट्रेन चल पड़ी गेखो 5D मूवी सब कुछ 5D में जी गएगा आपको नमस्कार भारत वर्ष के प्रमुक्तीर्थ स्थलों की यात्रा में आपका स्वायत है आज हम उन अग्वत मंदिरों का दर्शन करने जा रहे हैं जिनका निर्मान आज से सदियों पहले हमारे पूर्वतों ने किया था तो आएए इस यात्रा का प्रावि महानगरी मुंबई से करते हैं पूरे देश से यहां लोग आते हैं और ये नगरी किसी को नाराज नहीं करती गेंटवे अफ इंडिया महालत का ये प्रवेश्टवार इस समद्र के तटपाल सौ से धी जादा सालों से ख़़ा है यहां के जो प्रमुक मंदिर है उनमे से लेख है श्री गणेश जी का श्री सिध्धि विरायक मंदिर है तो पहले दर्शन करते हैं श्री करिमिश जी के और दर्शन करने के साथ ही साथ ले लेते हैं गणपती बापा का आशिरवाद भी इस मंदिर का निर्मान श्रीमती देवबाई पाटिल में 16 नवंबर सन 1801 में करवाया था ये मंदिर और ये देवता यहां आने वाले किसी भी शर्दान को में राशन करते और सब की मनों का मापूरी करते हैं हुमई से अपसीधे चलते हैं गुजराद भगवान श्री क्रिष्न का ये प्राचिन दवार का भीश मंदिर दो हजार वर्षों से अधिक समय से यहां बसा हुआ है मानने ता ये है कि दवार का मद्री में भगवान श्री को निवाज ठीक इसी स्थान पर हुआ करता था गोंटी नदी के किनारे पसे इस मंदिर के दो द्वार है, मोक्ष द्वार और स्वर्ग द्वार, चार धाओं में से एक है ये द्वार का इश मंदिर, हर साल जहां क्रिश्म जन्द का उट्सा वड़ेकिन द्वार से मनाया जाता है, अब हमारी यात्रा नर्मदा के उस पार उत्तर दिशाने होगी, हम वारान सी नगदी से होते हुए दशन करने जाएंगे चार धामों में से एक और धाम, श्रीके दादनाग जी के किदारनाथ श्रीजी का मंदिर है, इसे खुब पालबों में बसाया था, ऐसा माना जाता है, आज का जो मंदिर है, उसकी वैच नाम बारा सौ साल पुरानी है, इस मंदिर के द्वार हर साल केवल अक्षय कृतिया से कातिक पूर्मा तक लने लगभ़च्छय माई में खुए रहते हैं, पूर्मा जाता है, इसे खुए रहते हैं, इसे खुए रहते हैं, इसे खुए रहते हैं, है, भगवान विश्व के इस मंदिर का उलेख महाभारत, महागवत पुरान, पद्म पुरान इन सभी गंधों में पाया जाता है, तो आए ये दर्शन करते हैं, श्री बद्रीनाथ जी के, सदियों से लाखों, करोड़ों लोग, आशारी एक आदेशी के दिन, महागवान विश्व के दर्शन के लिए महाराष्ट के पंडर पुर पहुंचते हैं, भगवान विश्व की इस वारी को कौन नहीं जानता, 800 साल पुराना ये मंदिर भग्त पुंडली की भग्ति का प्रमान भी है और महाराष्ट की संत परंपरा का आधार भी, हमारा अगला प्णाव है पुरी का जगनात मंदिर जिसमें बसे हैं साथ्षात भरवान श्री क्रिश्न यानि जगनात, बलभद्र यानि बलराम और सुभद्रा भगवान जगनात का ये मंदिर सुप्रसिद्ध चार्दभमों में से एक है। और चार्द हम की यात्रा की शुरुआत भी यहीं से की जाती है। संग 1104 तब में कलिंग देश के राजा अनंत पर्मा ने इस मंदिर का निमान तरबाया था। और तब से महरवान जगनात की रध यात्रा पूरे इश्व में इख्यात है। आप चलते हैं तक्षि भारत के मीनाप्षी मंदिर की ओड। मीनाप्षी जो देवी पार्वती का रूप है। उनके मंदिर का ये एक हजार स्तंभों का दालान है। 2500 वर्ष पुराने इस मंदिर के 50 मीटर उचे 14 गोपुरम वास्तुशिर्प के संदर्वे का प्रती है। इस मंदिर में 33,000 मुटियां हैं और यहों दर्शन के लिए रूपुर। 800 साल पुराना ये मंदिर भग्त पुनलित की भग्तिका प्रमान भी है। और महराष्ट की संद परंपरा का आधार भी। महराष्ट से अब सीधे चलते हैं। पादिल पंजाब के स्वर्ण मंदिर में। सिखों के चौत्रिक गुरु श्री गुरु रामदास जी ने ये मंदिर अंद्रासो सपत्रे में बनवाया था। और अठार्वी सभी में महराजा रंजीत सिंग्जी ने साथ सौपचास किलो स्वर्ण अर्पर करके दरबार साहिब को सोने से सजाया था। ये अकाल तख्त है और ये है गुरु गुरु रंध साहिब। वाहे गुरु जीता हांसा वाहे गुरु जीती फटह जो बोले सोने हां सच्छी यकां। सौ साल पुराना ये मंदर हमारे प्राचीनत मंदिरों में से एक है। इस मंदर में संस्कृत, तेलु, तमिरु और अन्ण भाशाओं में इतिहास पताने वाले 640 शिलाले हैं। और सत्तर हजार से भी आदि भक्त यहां प्रति दिन श्री बाला जी का तर्शन करने आते हैं। तो आईए हम भी श्री बाला जी के तर्शन करके उनका आशी बाद प्राप्त करते हैं। अधिस्तीत यात्ता के समापन का समय आ गया है। पर इसे समापन करने से पहले चलते हैं श्री और ले लेते हैं साइं बाबा का आशीवार। यही वो सव साल पुरानी श्री है हमारे साइं की श्री। दूखे थे ऐसे साइं निकल गए किसमों पाल गए मूँ के मन दूश नद्धा की सुदों। तो आप अनुमतिते साहीं बाबा के आशीवार के साथ पिस्तीर्थ यात्रा का समापन करते हैं। हमें आशा है कि आपकी यात्रा सखल गूई और आप हमें जावार।